ला ले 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 ले, और किसको चाहिए? जो केसरी को लाल मेरा छोटा सा ये काम। लीजिए, अब एक एक करके, ओह लीजिए, आप खा नहीं रहे हैं, कल रख के भाग रहे हैं। आओ, कीजिए केसरी के लाल, कीजिए केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये काम, कीजिए केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये काम, मेरे राम जी से कह दो। ओहो गिरेगा ना, ला। कीजिए केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये काम। खाइए वहाँ बैठ के। कीजिए केसरी के, कीजिए केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये। अब खत्म हो गया, लास्ट। ला कितना लेना है, अब खत्म हो गया, देख ला, अब खत्म हो गया। हाँ ठीक है। कि जो केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये काम। ये कौन छोड़ दिए? ये किस छोड़ दिए? ये तब कि जो केसरी के लाल मेरा छोटा सा ये काम, मेरे राम जी से कह देना जय सिया राम। और खाएंगे क्या? हाँ, पेट भरा हनुमान जी, पेट भरा क्या? पेट भरा कि नहीं भरा? जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बलि धामा, अंजनि-पुत्र पवनसुत नामा। तो दोस्तों, ये जो हनुमान जी हैं बहुत ही प्रेम के भूखे होते हैं। लोग इन्हें कहते हैं कि ये बड़ा परेशान करेगा और डेंजरस है, एक दूसरे को काटेगा। आप देखिए कितने प्रेम से इन्हें पता है कि यहाँ मुझे एक दो आलू मिलने वाला है। जितना आलू हम इस झोले में लेके आते हैं उसी में से जितने भी हैं सब बांट के खाएंगे।
और बिना किसी परेशानी के। देखिए कितने प्रेम से हमारे पास ऊपर सिर पे चढ़ के बैठे हैं, कौन कहेगा कि ये परेशान करते हैं। वहाँ पे पूरे झुंड पूरा घर में फैला हुआ है। तो ये सब प्रकृति प्रेमी हैं और प्रकृति प्रेमी जितने भी लोग होते हैं तो जीव जंतु पशु पक्षी सब प्रेम के भूखे होते हैं, कोई परेशान नहीं करता है। देखिए हमारे हनुमान जी कितने प्रेम से मेरे बगल में बैठे हैं, फिर खिलाएंगे, मंगा के रख देंगे। हम्म। तो घर में थोड़े बहुत जो अलग चीज़ें हैं, विपरीत चीज़ें हैं, जिनको कि आप कचड़े के रूप में फेंकने वाले हैं या जो बर्बाद होने वाले हैं, आसपास जो भी जीव जंतु आए उसे खिला दिया करिए। दो चीज़ें होंगी, एक तो हक में लग जाएगा और दूसरा कि इनका पेट भरने से आपको पुण्य भी मिलेगा। पशु पक्षी आदमी जानवर कोई भी हो, अगर आप किसी की आत्मा को तृप्त कर रहे हैं, पेट भर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से आपको एक पुण्य प्राप्ति होगी। तो ये एक पुण्य प्राप्ति का है, आ, आपके हित के लिए है। पूरा घर छोटे छोटे हनुमान के बच्चे देखिए उछल कूद करेंगे, आसपास रहेंगे, घूमेंगे और ये आपको सबसे बड़ी बात पहचान जाएंगे धीरे धीरे करके। और घर में ऐसा नहीं है कि पूरा आपने आदत लगा दी तो आपके कोई भी सामान उठा के ले गया, उछल कूद मचा लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर मेरे हाथ में कुछ नहीं है, अब झोला ख़त्म हो गया, खाली है, कुछ नहीं है, तो ये बिल्कुल शांति से बैठेंगे। या देखिए अगर मैं यहाँ बैठा रहूँ तो उठ के चले जाएंगे, एक भी परेशान नहीं करेगा। तो ये एक सबसे अच्छा चीज़ लगता है इनमें कि जितना है दे दीजिए, खाए फिर चले गए। पेट भरा या नहीं भरा पता नहीं, दो दो आलू मिला होगा सबको। तो आग्रह है खिलाइए, कुछ भी चीज़ें जो घर में लगता है कि है वो इन लोगों को दे दीजिए, खाएंगे और आशीर्वाद दे के जाएंगे। पवन पुत्र हैं, राम जी के भक्त हैं, है ना, रामदूत हैं, हैं कि नहीं, बालाजी हैं और उनके साक्षात स्वरूप हैं। पूर्वजों ने पूजा की है, इनके तरह तरफ से लंका दहन करके सीता मैया को लाए हैं। कहा जाता है रामायण के अनुसार कि ये जो हमारे हनुमान जी हैं, इनको अपनी शक्ति का आभास नहीं है, इसलिए इस रूप में है। इनको इनकी शक्ति का आभास दिलाना पड़ता है। तो अगर कोई इनको इनकी शक्ति की आभास दिला दे तो हर कोई पवन पुत्र हनुमान जी हो जाएंगे। तो इनकी ये बिरादरी है तो फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा ब्रह्मांड को, क्योंकि इनका ये इस अब ख़त्म हो गया, नहीं अब कल कल खिलाएंगे, ख़त्म हो गया, अब कल कल ला देंगे, कल खिलाएंगे और मंगा देंगे कल।
देखिए खत्म हो गया, नहीं है, देखिए अब कल खिलाएंगे। हाँ, आप ये देखिए कि ख़त्म हो गए तो ये पूछ, पूछ लिए, झोला इनको दिखा दिए, तो अब ये कुछ नहीं कहेंगे। नीचे गिरा तो थोड़ा सा टुकड़ा खाए, पेट नहीं भरा होगा, इनको और चाहिए। एक्चुअली ये मादा हैं तो इनको बच्चे होंगे छोटे छोटे, इनको अधिक आलू चाहिए पेट भरने के लिए। एक बुजुर्ग है, दादा हनुमान है उधर, वो थोड़ा अधिक चाहिए रहता है, वो दांत उसके निकल गए हैं, मिल नहीं पाता है। तो सबके अपने अपने हैं। देखिए कितनी अच्छी से यहाँ से आया, देखा, झोला देखा, दिखा दिए, ख़त्म हो गया, और देखिए यहाँ से चले गए। जय हो हनुमान जी की जय हो। चलिए आज सुबह सुबह सोमवार है, भोलेनाथ का दिन है, और ये भोलेनाथ के मानस पुत्र हैं। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंधन। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंधन। ठीक है, अब तो आप लोग खाइए। जय हो, जय हनुमान जी। आप लोग भी इसी तरह से पुण्य प्राप्त करने के लिए कुछ ना कुछ करते रहिए।